दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके पास Samsung का फ़ोन है और आपके Samsung के फ़ोन में कोई भी आपके पास आवाज़ आपको नहीं आ रहा है, यानी कि आप कोई भी सॉन्ग प्ले करते हैं वो उसमें आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है, या आप अपने रिंगटोन में आप रिंगटोन लगाते हैं और कॉल आने पर रिंगटोन आपका सुनाई नहीं देता है, तो इस प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर हम आपको कुछ ऐसे स्टेप बताएंगे जिन्हें आपको फॉलो करना है और आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। सबसे पहले आपको जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको देखना होगा कि आखिरकार आपका जो sound सेटिंग है वो पूरी तरीके से चालू है या नहीं। कभी-कभी हो जाता है कि आपका गलती से वो सेटिंग बंद हो गया होता है, या आपके घर पर छोटे-छोटे बच्चे हैं और उनकी वजह से आपका वो सेटिंग बंद हो गया होगा। तो आपको यहाँ पर करना क्या है कि आपके फ़ोन में एक सेटिंग दिया जाता है sound and vibration, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको यहाँ पर sound पर क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आपका sound पर क्लिक होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा विब्रेट when ringing, इस सेटिंग को भी आप चालू कर लेंगे। ये सेटिंग आपका वहां पर काम आएगा जब आपके फ़ोन में किसी का भी कॉल आएगा तो आपका फ़ोन विब्रेट भी करेगा और आपका रिंगटोन भी सुनाई देगा। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा रिंगटोन, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक बार ये चेक करना है कि आपने जो रिंगटोन यहाँ पर सेट करके रखा है उस रिंगटोन में आपका सॉन्ग है या नहीं, यानी कि उस रिंगटोन में आपका आवाज़ है भी या नहीं। कभी-कभी हो जाता है कि गलती से कोई ऐसा रिंगटोन सेट हो जाता है जिसमें कोई sound ही नहीं होता है, जिसमें कोई आवाज़ ही नहीं होता है, तो आप यहाँ पर चेक कर लेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मैंने यहाँ पर ये रिंगटोन सेट करके रखा है और इसमें आवाज़ भी है। इतना काम करने के बाद यहाँ पर नीचे आइए। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा, जैसा कि अभी आपको दिखाते हैं, मिलेगा सिस्टम sound and vibration, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ ऐसी सेटिंग मिल जाती हैं जिन्हें आपको चालू कर लेना चाहिए। जैसा कि आपका ये हो गया लॉक स्क्रीन वाला, और यहाँ से आपको कोई इंपॉर्टेंट सेटिंग नहीं मिलेगा, बस यहाँ से बैक आ जाइए। इतना काम करने के बाद यहाँ से बैक आ जाइए, नहीं तो आपको एक और सेटिंग यहीं पर मिल जाएगा जिसे कहते हैं डी एन डी, यानी कि do not disturb. अगर आपका ये सेटिंग चालू रहेगा तो आपके फ़ोन में कोई भी कॉल आएगा तो उस वक्त आपका कॉल सुनाई नहीं देगा, ना आपका नोटिफिकेशन आपको सुनाई देगा। तो यहाँ पर मिलेगा do not disturb setting, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ये सेटिंग आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर चेक करना है कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने ये सेटिंग चालू किया होगा, ऐसा तो नहीं कि आपने शेड्यूल में लगाया होगा। तो ये दोनों सेटिंग आपको ऐसे तरीके से हमेशा बंद करके रखना चाहिए, नहीं तो आपको sound सुनाई नहीं देगा। इतना काम करने के बाद अब आपका यहाँ पर ये मिलेगा वॉल्यूम बटन। अब इस पर आप टच करके एक बार एक बार चेक करिए कि आपकी जितनी सारी ये sound आवाज़ है ये पूरी तरीके से आपकी फुल है या नहीं, तो अपनी सारी आवाज़ आप ये फुल कर देंगे। इतना काम करने के बाद आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर बाई चांस आपका अभी भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है रीसेट। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे रीसेट तो आपके सामने एक सेटिंग आएगा रीसेट ऑल सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है।
और यहाँ से आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। अपने मोबाइल फ़ोन का आप पैटर्न डाल देंगे जो आपने लगा के रखा होगा। अब यहाँ पर आपको रीसेट पर क्लिक करना है तो आपके फ़ोन की सारी की सारी सेटिंग रीसेट हो जाएंगी। सेटिंग रीसेट होने से क्या होता है कि आपका फ़ोन जैसा आपने नया लिया होता है और नए फ़ोन में जिस तरीके से सेटिंग होती है वो सारी सेटिंग हो जाएंगी, आपका डेटा कोई भी डिलीट नहीं होगा। इतना काम करने के बाद अब आपको करना क्या है कि अपने फ़ोन को आपको एक बार स्विच ऑफ करना होगा, यानी कि अपने फ़ोन को आप पावर ऑफ करना होगा। तो इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप अपने फ़ोन का पावर ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद फिर आप इसे ऑन करेंगे, आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा और आपको sound सुनाई देना स्टार्ट हो जाएगा। अगर बाई चांस अभी भी आपको सुनाई नहीं देता है तो इसका मतलब है कि आपके फ़ोन का हार्डवेयर में कोई कमी है, यानी कि कोई प्रॉब्लम है। तो आपको यहाँ पर जाना होगा रिपेयर शॉप पर, वहाँ पर आपको कुछ पैसे देना होगा और वो आपके sound में कोई प्रॉब्लम अंदर से होगा तो वो सही कर देंगे। इतना प्रोसेस अप्लाई करिए, आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा कि आखिरकार कैसे ऐसे प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना।